हलो फ्रेंड्स वेल्कम बाट तो माई चानल मेखा स्टाइल फाइल बहुत यह सीम्पल और क्विक रेसिपी है आज का करेला फ्राइब पहले हम करेले को स्लाइसेस में काट कर रख लेते हैं हमारे स्लाइसेस रेडी है फ्राइ होने के लिए तवे के उपर थोड़ा सा ओयल डाल देते हैं और टिशू पेपर की हल्प से उसको चारो तरफ स्प्रेड कर लेते हैं अब हम स्लाइसस को रख कर फ्राइ करेंगे अब इनको थोड़े से लाइट ब्राउन होने देना है और फ्लिप करके दूसरे साइट पे भी ब्राउन होने तक इनको फ्राइ करना है तो अब यह बन चुके हैं लगबग 5-7 मिनिट लगे मुझे इनको फ्राइ करने में अब इन में थोड़ा सा सॉल्ट अड़ करेंगे और थोड़ा सा रेच चिली पौडर भी यह बिलकुल आ तो सारी चीज़ों को अच्छी से मिक्स करना है उपर से थोड़ा सा निबू का रस्पी डाल देंगे ताकि करेले का बिटनिस थोड़ा कम फील हो तो क्रिस्पी करेला फ्राइ इस रेड़ी तू सर्व नाओ अगर आपको मेरी एक क्विक एंड सीम्पल रिस्पी अच्छी लेगी तो लाइक का बटन हिट करना और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब तो माइ चैनल थैंक यू फो वाचेंग